जय जिनेन्द्र दोस्तों, हमारे चैनल पर आपका एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। लुट रहा गोमटगिरी तीर्थ मामा जी के राज में, क्या खत्म हो गया दम जैनों की आवाज में? अभी नहीं तो कभी नहीं। आज भी अगर मिलकर आवाज नहीं उठाओगे तो किसी तीर्थ को बचा नहीं पाओगे। उन मुख्यमंत्री के राज्य में जो कहते हैं कि मैं जब घर से पहला कदम बाहर निकालता हूं तो सबसे पहले गुरुवर आचार्य श्री विद्यासागर जी महामुनिराज को याद करते प्रणाम करता हूं। उनके मध्य प्रदेश राज्य में जो मामा जी के नाम से विख्यात हैं, वही शिवराज सिंह चौहान जी के राजपाट के अंदर उन्हीं की पुलिस प्रशासन की छत्र छाया में जैनों का तीर्थ गोमटगिरी लुट रहा है, कब्जा हो रहा है और अवैध मंदिर खुल्लम खुल्ला बन रहा है। मध्य प्रदेश हाई कोर्ट ने बकायदा 2 जनवरी 2023 को आदेश जारी कर दिया था कि कलेक्टर इंदौर और कमिश्नर पुलिस गोमटगिरी तीर्थ की बाउंड्री वॉल बनवाने में समुचित पुलिस व्यवस्था करें। इंतजार करते करते बाउंड्री निर्माण 3 मई को शुरू हुआ और दो दिन में कुछ निर्माण होकर अगले दिन से पुलिस सुरक्षा हटा ली गई किसी ऊपरी के कहने पर, और फिर उसी रात में खुल्लम खुल्ला अवैध निर्माण शुरू हुआ। भगवान बाहुबली की सरियों और लोहे से बने 35 साल प्राचीन 11 फीट के फ्रेम को तोड़ दिया गया। अवैध रूप से पहाड़ी काट दी गई, जेसीबी का इस्तेमाल किया गया, गोमटगिरी तीर्थ की बाउंड्री वॉल को तोड़ा गया, पेड़ों को काटा गया। दोस्तों, सरकार, पुलिस और प्रशासन की आंखों के सामने 42 वर्ष से भी प्राचीन जैन तीर्थ पर, गोमटगिरी तीर्थ पर किस तरह अवैध कब्जा करने की साजिश हो रही है। सब कुछ होता रहा, आप कहें जैन समाज सोता रहा और अवैध निर्माण करता अपने काम को अंजाम देते रहे। वहां पर प्रशासन और पुलिस उसके लिए मौजूद थे, तैनाती थी, सब कुछ हुआ जो नहीं होना चाहिए था। मामा जी के राज में पूरी तरह अंधेर कर दी। आज देश के सबसे बड़े जैन नगरों में अगर नाम आता है तो वह इंदौर का आता है, उसी मध्य प्रदेश नगरी का आता है। उसी मध्य प्रदेश में आज भी अनेक संत विराजमान हैं, सैकड़ों विद्वान हैं और लाखों जैन समाज से जुड़े वहीं रहते हैं। यही जैन समाज जो वहाँ हजारों को रोजगार देता है, करोड़ों की सहायता करता है, हमेशा सरकार प्रशासन के साथ चलता है, विशेष रूप से उसी सरकार को वोट देता है और आज उसी पर मुसीबत का कहर डाल दिया गया है। यह वोटों की राजनीति के अखाड़े में जैन समाज को जिस तरह पीसा जा रहा है वह किसी से छिपा नहीं है। गिनती की बात आती है तो हम सरकारी आंकड़े में चवालीस लाख इक्यावन हजार सात सौ तिरपन को झूठा बताते हैं, तो कहते हैं कि आज वह एक करोड़ दो करोड़ वाला जैन समाज कहाँ है जिसकी आंखों के सामने ऐसा हो रहा है। कभी मोहम्मद गौरी औरंगजेब ने तोड़फोड़ कर तांडव दिखाया था, पर आज आज़ाद भारत के छिहत्तर सालों बाद वैसा ही तांडव जैन समाज देख रहा है। यह हमारे तीर्थों पर चोट ही नहीं बल्कि हमारी विरासत, संस्कृति को भी मिटाने की जैसी साजिश है। अभी नहीं तो कभी नहीं। आज भी अगर मिलकर आवाज़ नहीं उठाओगे तो किसी तीर्थ को बचा नहीं पाओगे। आवाज़ उठानी होगी, मिलकर बुलंद करना होगा अपनी आवाज़ को। अवैध निर्माण के चलते बयालीस वर्ष से भी प्राचीन तीर्थ क्षेत्र पर कब्जा करना यह बहुत बड़ा अन्याय है, जिसे कोई भी समाज बर्दाश्त नहीं कर सकता। दोस्तों, ऐसी जैन समाज की खबरों को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।